कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में निश्चित सभी जानकारी केवल शिक्षित और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस यूट्यूब चैनल से प्राप्त किसी भी जानकारी को निवेश सलाह, वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए।
जय हिंद दोस्तों। तो Crypto मार्केट के अंदर आने वाला जो Bull Market है वो सबसे बड़ा Bull Market हो सकता है और फिर इस Bull Market के बाद ऐसा Bull Market कभी भी देखने को ना मिले, ऐसा भी हो सकता है। ऐसा क्यों है उसके बारे में आज डिटेल में बात करेंगे। इसके लिए क्या-क्या प्लानिंग करना चाहिए उसके लिए भी यहाँ पर हम डिटेल में बात करने वाले हैं। तो Crypto के अंदर बड़ा से बड़ा Bull Market लाने के लिए यहाँ पर बड़े-बड़े लोगों का हाथ होता है। जैसे कि मैं सबसे पहले बात करूँ तो किसका हाथ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो सबसे पहले एलोन मस्क। एलोन भैया है प्रीवियस टाइम काफ़ी अच्छा किया था, इसलिए Bull Market काफ़ी अच्छा और तगड़ा चला था। डोजकॉइन को आसमान में पहुंचाया था, बिटकॉइन को आसमान में पहुंचाया था। एलोन मस्क ने यहाँ पर Bull Market के अंदर बार बार ट्वीट डाल के ये कहा था कि मैं यहाँ पर टेस्ला कार बिटकॉइन से सेल करूंगा, और Bull Market तब खत्म हुआ था जब एलोन मस्क ने मना कर दिया कि अब मैं यहाँ पर बिटकॉइन से टेस्ला कार सेल नहीं करूंगा। तो यहाँ पर सबसे अच्छा हाथ जो रहता है वो रहता है एलोन मस्क का। उसके बाद यहाँ पर Bull Market के लिए जो हाथ रहता है वो रहता है सीजी Binance का। Binance भी एक बहुत बड़ा वेल है और काफ़ी कुछ अच्छा करते हैं Bull Market को और फोमो को क्रिएट करने के लिए कुछ ना कुछ नई नई चीज़ें यहाँ पर मार्केट के अंदर ये लोग पेस्ट करते हैं। मार्केट के अंदर बुल रन को और तेजी वाला Bull Market बनाने के लिए ऐसे बड़े-बड़े लोग हैं और छोटे-छोटे लोग हैं। प्रीवियस टाइम Crypto मार्केट को लोग नहीं जानते थे, जितना कि प्रीवियस टाइम लोग थे उससे ज़्यादा इस बार 10 गुना लोग आ सकते हैं Crypto मार्केट के अंदर। जो प्रीवियस टाइम जो था उससे 10 गुना ज़्यादा लोग आएंगे, तो ये लोग और ज़्यादा फोमो क्रिएट करेंगे। फिलहाल तो अपना जोली शायद वो लोग भर चुके हैं, 28,000 तक बिटकॉइन को पहुंचा दिया। अब मेरे हिसाब से वो नीचे नहीं जाने देंगे। हो सकता है एक आध वीक मरवाने जा सके, लोगों को डराने के लिए कुछ खौफ क्रिएट करे ताकि जो बाइंग किया है वो भी थोड़ा सेल मार दे, क्योंकि उसको प्रॉफिट तभी ज़्यादा होगा जब ज़्यादा जो छोटे लोग हैं वो Crypto को नीचे सेल करके ऊपर बाइंग करे, तो वो लोग क्या है कि ऊपर माल पकड़वा देते हैं। अब ये आखिरी वाला Bull Market क्यों हो सकता है? बड़ा Bull Market का तो मैंने बताया कि नए नए लोग आएंगे, बड़े बड़े वेल आएंगे, बड़े बड़े वेल यहाँ पर फोमो क्रिएट करेंगे और मार्केट को और तेजी में ले जाएंगे, क्योंकि प्रीवियस टाइम Crypto को जानते नहीं थे, उतने ज़्यादा प्रोजेक्ट नहीं थे, उतने ज़्यादा एक्सचेंज नहीं थे, उतना ज़्यादा अच्छे से कुछ वर्क नहीं होता था। इस बार काफ़ी अच्छा वर्क हो रहा है, काफ़ी अच्छा प्रमोशन हो चुका है, तो कहीं ना कहीं लोग भी आएंगे, सभी लोगों की नज़र जा रही है कि Crypto में तो बहुत अच्छा है। तो अभी धीरे धीरे लालच देंगे ये लोग, मार्केट को पंप कराएंगे तो दूसरे लोगों की नज़र जाएगी कि ये तो मार्केट बहुत अच्छा है, स्टॉक मार्केट में तो कुछ हो ही नहीं रहा है, Crypto मार्केट तो काफ़ी पंप हो रहा है। तो ऐसे करते करते यहाँ पर और भी बड़ी बड़ी कंपनीज का हाथ है, जैसे कि सैमसंग का भी हाथ है, गूगल का भी हाथ हो सकता है, और भी कुछ अमेरिकन जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनीज है वो Crypto के बारे में कुछ ना कुछ करती रहती है। वो आपको बताएंगे नहीं कि मेरे पास होल्डिंग है। सभी के सभी बड़ी बड़ी कंपनीज के पास यहाँ पर बिटकॉइन वगैरह होते ही है और वो होल्ड करते ही है। ये बात होगी कि बड़ा Bull Market इसलिए आ सकता है। अब यह आखिरी Bull Market क्यों हो सकता है? तो भाई आपको पता है इंडिया Crypto के पीछे कितना पड़ा हुआ है। ये लोग रेगुलेशन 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 करते हैं। अब लोग देखो, इंडियन लोग ट्रेड करने से डरते हैं क्योंकि डाला है 30% टैक्स, 1% टीडीएस।
इंडियन एक्सचेंज का यूज़ करना ना के बराबर हो चुका है। पहले कितना यूज़ करते थे आप खुद सोचो, Wazirx में कितने आप ट्रांजेक्शन करते थे, खुद एक बार आइडिया लगाओ कि हम तो बहुत ट्रेडिंग करते थे Wazirx के अंदर, आजकल तो हाथ नहीं लगा रहे। मैंने एक साल हो गया Wazirx में कुछ किया नहीं है और मैं ट्रेडिंग काफ़ी कम कर रहा हूँ, कर ही नहीं रहा हूँ, होल्ड बढ़ा हुआ है सबसे ज़्यादा मेरा पोर्टफोलियो, बाइंग करके छोड़ रहा हूँ। तो नए नए नियम आ रहे हैं इसलिए लोग क्या है डर रहे। अब इंडिया में ऐसा हो गया, अब इंडियन यूजर क्या है कि इंडियन एक्सचेंज को हाथ नहीं लगाएंगे, डर लगता है। अगर हाथ लगाएंगे तो वो उतना जो मज़े ले रहे थे पहले उतना मज़ा नहीं ले पाएंगे। जैसे कि कभी भी ट्रांसफ़र मारो, कभी भी विड्रॉ ले लो, कभी भी डिपॉजिट कर दो, क्योंकि उसको पता ही है वन परसेंट टी डी एस कौन देगा, उससे अच्छा है कि मैं होल्ड ही करूँ। एक दो परसेंट में तो वो सेल भी नहीं मारेगा, पाँच परसेंट तक सेल नहीं मारेगा। पहले दो तीन परसेंट का भी हम प्रॉफिट किया करते थे, मतलब बहुत ज़्यादा ट्रांजेक्शन किया करते थे। अब इंडिया में ये हो गया। उसके बाद आपको पता होना चाहिए कि अमेरिका के अंदर थर्टी परसेंट टैक्स डाला है माइनिंग के ऊपर। अब वहाँ के माइनर क्या है कि माइनिंग करने से डरते हैं कि माइनिंग कैसे करें, तो वहाँ पर भी ट्रांजेक्शन रुक गए। ऐसे धीरे धीरे क्या होगा, दो तीन सालों के अंदर Crypto के अंदर गवर्नमेंट का बहुत बड़ा रोल होगा, उसके अंदर बड़े बड़े नियम होंगे। अब ये बड़े बड़े वेल क्या करते हैं, मैं आपको एलोन मस्क की बात करूँ या सीजी की बात करूँ, ये सभी वेल क्या है, बिना टैक्स के प्रॉफिट कमाते हैं और कमाना चाहते हैं। और उन सभी वेल को मालूम है कि हमारे पास अब टाइम बचा है तीन साल, उसके बाद पूरी तरीके से जो Wazirx के हाल है उसी तरीके से Binance के भी हाल हो सकते हैं, उसी तरीके से Huobi के भी हाल हो सकते हैं। जितने भी एक्सचेंज है सभी के सभी हाल ये हो सकते हैं कि वहाँ पर हमें तीस परसेंट टैक्स पे करना पड़े, या तो ट्वेंटी परसेंट टैक्स पे करना पड़े, या तो दस परसेंट टैक्स पे करना पड़े, या तो पर ट्रांजेक्शन कुछ ना कुछ देना पड़े। तो वेल उतनी पागल नहीं कि दस बीस परसेंट टैक्स पे कर देगी। वो क्या है कि इसमें से ट्रेड नहीं करेगी, यहाँ से वो उसमें जो अभी फ़िलहाल के लिए उसमें जो अभी फ़िलहाल के लिए जो उसके अंदर इंटरेस्ट है, अभी इंटरेस्टेड है ना सभी लोग Crypto मार्केट के लिए, बड़ी बड़ी वेल की वजह से मार्केट चल रहा है। अगर वेल नहीं होती तो मार्केट उतना नहीं चलता, अगर एलोन मस्क नहीं होता तो डोजकॉइन उतना नहीं चलता, बिटकॉइन उतना नहीं चलता, अगर सीजी नहीं होता तो भी यहाँ पर बिटकॉइन के वोट लग जाती, मतलब कि उतना बड़ा यहाँ पर आप तेजी नहीं देख सकते। अब ये सभी क्या करते हैं, बिना टैक्स काम करते, उसको मालूम है कि बहुत जल्दी जल्दी डबल ट्रिपल बना लेते और अच्छा खासा प्रॉफिट मार देते, प्रॉफिट बुक कर लेते, और अगर तीस परसेंट देना पड़े तो, तो फिर वो ये काम नहीं करेंगी, क्योंकि उसको भी पता है कि हम मैनिपुलेशन एक तो वो नहीं कर सकती, क्योंकि गवर्नमेंट के रूल आपको पता है, सेबी के रूल कितने, कोई भी मैनिपुलेशन करता है तो उसको पकड़ के कहाँ डाल देते हैं आपको मालूम है, इधर उधर कुछ हो ही नहीं सकता। ये लोग अभी मैनिपुलेशन कर रहे हैं Crypto मार्केट में, इसलिए हम ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं, क्योंकि मैनिपुलेशन ना होता तो 200-300 परसेंट कमाना बहुत मुश्किल होता। एक तरफ मार्केट छोटा है और मैनिपुलेशन की वजह से ही हम लोग पैसा कमा रहे हैं, और मैनिपुलेशन तब तक होगा जब तक इसके ऊपर बड़े नियम नहीं आते। जब से नियम लागू हो गए फिर यहाँ पर मैनिपुलेशन नहीं होगा और ये बड़े लोगों का इंटरेस्ट है वो खत्म हो जाएगा। अब बड़े लोगों को मालूम है कि दो तीन साल का हमारे पास टाइम है, जितना मैनिपुलेशन हो सके उतना कर लो, इसलिए बड़ा सा बड़ा Bull Market आ सकता है और इसलिए आखिरी Bull Market हो सकता है, क्योंकि तीन सालों के अंदर इतना बदलाव आएगा Crypto मार्केट के अंदर। मेरे हिसाब से हर एक एक्सचेंज यहाँ से आपसे केवाईसी मांगेगा।
हर एक एक्सचेंज के आप अगर पूरे पूरे ट्रांजेक्शन के ऊपर कुछ ना कुछ टीडीएस वगैरह कट सकता है, कुछ ना कुछ यहाँ पर टैक्स पे करना पड़ सकता है। तो जो पहले मजा लेते थे अब नहीं ले पाएंगे। आपको पता है, एग्जाम्पल तो मैं दे रहा हूँ कि Wazirx का एग्जाम्पल आप ले लो, वहाँ पर कितना वॉल्यूम की कमी आ रही है। सभी के सभी एक्सचेंज में फिर वही हो जाएगा, होल्ड करेंगे, छोड़ देंगे, ट्रेडिंग नहीं करेंगे। और बड़े लोग क्या कि मैनिपुलेशन नहीं करेंगे, क्योंकि वरना वो पकड़ा देंगे कि ये लोग मैनिपुलेशन कर रहे हैं, मार्केट को पंप और डंप करा रहे। तो इतने तगड़े वाला Bull Market 2026-27 के बाद हम नहीं देख सकते, शायद मेरा ये मानना है। और एलोन भैया बार बार ट्वीट डालते हैं डोज कॉइन के ऊपर, बिटकॉइन के ऊपर, कोई भी मीम Crypto करेंसी के ऊपर, वो फिर आगे नहीं डाल पाएंगे, क्योंकि नियम होंगे तो ट्वीट डालना गैर कानूनी है। ये लोग फिर ट्वीट नहीं डाल पाएंगे। आपने देखा होगा कभी उसने स्टॉक मार्केट के बारे में ऐसे ट्वीट नहीं डाला है कि डोज टू द मून, ये डोज के बारे में बोलते कभी उसने कहा एप्पल टू द मून, कभी नहीं, आपको देखने को नहीं मिलेगा। ये वाली बातें नहीं होगी। तो इस बार ये लोग सोच रहे होंगे मेरे हिसाब से कि तगड़ा Bull Market लाते हैं और पूरी ज़िंदगी का एक ही Bull Market से कमा लेते हैं। तो इस बार आपको ध्यान पूरी तरीके से देना है कि ये Bull Market काफ़ी बड़ा हो सकता है। काफ़ी बड़ा मतलब अगर आपने अच्छे खासे पोर्टफोलियो बना लिए तो ट्वेंटी एक्स जितना प्रॉफिटेबल आपका फंड रह सकता है। और क्योंकि ये लोगों को भी मालूम है कि फिर तो नियम वगैरह बहुत आ जाएंगे, तो इस बार कमा लेते हैं। और Bull Market 2026 से पहले अच्छा खासा चला सकते हैं, मतलब कि ये 2023 के अंदर भी ये लोग ऑल टाइम हाई तक पहुंचा सकते हैं, क्योंकि अब उसकी नज़र है नियम के सामने, कानून के सामने कि अब यहाँ पर रेगुलेशन वगैरह आ सकते हैं। जब रेगुलेशन नहीं था तब मज़ा ले रहे थे। यहाँ पर लोग क्या कि लाओ रेगुलेशन, लाओ रेगुलेशन, लाओ रेगुलेशन, लाओ करते करते थर्टी परसेंट टैक्स डलवा दिया। आपको भी पता है कि गवर्नमेंट को मालूम है कि भाई Crypto तो एक तो गवर्नमेंट का है नहीं, उसके ऊपर उसका कोई कंट्रोल नहीं है, कुछ ना कुछ ऐसा करेगी वहाँ पर लोग इससे दूर भागेंगे। मतलब कि या तो कम ट्रांजेक्शन करेंगे, मैनिपुलेशन नहीं कर पाएंगे, ट्रेड नहीं कर पाएंगे, होल्ड कर पाएंगे। वो एक, एक ही रास्ता रहता है कि होल्ड कर पाएंगे। आप समझ सकते हो कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। Crypto मार्केट में वेल नहीं होती तो Bull Market उतना तगड़ा नहीं होता। वेल आती है कब, क्यों? उसके ऊपर रेगुलेशन नहीं है, मैनिपुलेशन करने के लिए, पंप कराने के लिए, अच्छा खासा प्रॉफिट बनाने के लिए। अगर आपका भी दिमाग उसके साथ चल गया तो वेल के जितना प्रॉफिट हो रहा है उतना आपका भी हो जाएगा। ये बात है। अब नियम वगैरह आ जाएंगे तो ये मैनिपुलेशन छोड़ देंगे, टैक्स पे करना पड़ेगा तो भी ये लोग क्या है कि Crypto बाइंग ही नहीं करेंगे, हाथ नहीं लगाएंगे, उससे अच्छा तो फिर स्टॉक मार्केट में भाग जाएंगे। और Crypto मार्केट में जो मोमेंट आ रहे हैं ना सौ दो सौ परसेंट का, फिर वो दो तीन परसेंट वाले मोमेंट हो जाएंगे। जब से रूल लागू हो जाएंगे फिर कुछ होगा ही नहीं ऐसा जो अभी हम कर रहे हैं, ऐसा नहीं होगा। तो यहाँ पर कोई डरने वाली बात नहीं है। ये Bull Market में अच्छा खासा पैसा कमाएंगे। मैं भी ऐसा सोच रहा हूँ कि होल्ड करके छोड़ेंगे, मैंने भी छोड़ा है जो पोर्टफोलियो क्रिएट किया है। अब जब तक Bull Market खत्म नहीं होता तब तक हम इसको हाथ लगाने वाले नहीं है। अगर बीच में कुछ ऐसा मेरे को लगा कि एक आध कट मारे, मतलब कि एक आध प्रॉफिट बुक करके वापस नीचे से बाइंग करे, ऐसा लगा तो मैं आपको बताऊंगा। अब आपको दो से ढाई साल तक इंतजार करना है इसके अंदर, और इसके बीच में कोई भी कॉइन अपना ऑल टाइम हाई बना लेता है उस कॉइन को निकाल लेना है। कोई भी कॉइन ऑल टाइम हाई बना लेता है उसको इनको निकाल लेना है, या तो टेन एक्स कमा के दे देता है उसको इनको भी निकाल लेना है। ये बात एक याद रखना। अब नजर मारते हैं बिटकॉइन के अंदर, 2023 चल रहा है, अट्ठाईस हज़ार डॉलर के आसपास बिटकॉइन को पहुंचा। ये लोग जल्दी से जल्दी तीस को भी पहुंचा सकते हैं, चालीस को भी पहुंचा सकते हैं। इसको पता चल गया है कि अब ये रूल्स एंड रेगुलेशन आने वाले हैं, हम जल्दी जल्दी कमा लेते हैं, जल्दी जल्दी पंप करा लेते हैं और प्रॉफिट इस बार कमा लेते हैं, क्योंकि ये आखिरी वाला Bull Market हो सकता है।
अब यहाँ पर हम बात करें बिटकॉइन के बारे में, तो बिटकॉइन का प्राइस पंद्रह पाँच सौ चलता था, तीन महीने के अंदर अंदर इसको पहुंचाया गया उनतीस हज़ार डॉलर, मतलब कि पैसा डबल के आसपास बढ़ा दिया इतना तेज़ी से। अब एक और इतना कैंडल बड़ा बनता है, मैं तीन महीने के कैंडल ओपन किए, नया कैंडल खुल चुका है, अच्छे लेवल पर ही खुला है। एक और इतना बड़ा कैंडल बनता है तो एक कैंडल यहाँ कहीं क्लोज हो सकता है, तकरीबन चालीस हज़ार डॉलर के आसपास यहाँ कहीं क्लोजिंग हो सकता है। अगर इतना दम यहाँ पर दिखाए तो उतना ही दम यहाँ पर अगर दिखा देती है वेल, तो चालीस से पैंतालीस हज़ार डॉलर तक जाने की पॉसिबिलिटी है। तो देखते हैं क्या होता है। आपको भी पता है कि वेल उतनी आसानी से कमाने नहीं देती, एक आध फंड वगैरह इसमें प्ले होगा, लोग सेल मारेंगे, फिर वो कुछ करेंगे, फिर रिकवर करेंगे। अब आप ध्यान में रखना, बेयर मार्केट मेरे हिसाब से नहीं चल रहा है, Bull Market चल रहा है, क्योंकि बेयर मार्केट होता तो ये सभी कैंडल रेड क्लोज होनी चाहिए थी। ये देखो बेयर मार्केट में रेड ही रेड गए थे। पहली बार ऐसा हुआ है बारह महीने के बाद कि एक कैंडल यहाँ पर ऐसी बनी, सोलह महीने के बाद एक कैंडल ऐसी बनी जो अच्छी खासी रिकवरी हुई, ग्रीन के अंदर क्लोजिंग हुई। तो ये ट्रेंड मेरे हिसाब से चेंज हो गया, ऐसा हम यहाँ पर कह सकते हैं। तो ध्यान देना, केयरफुल रहना, अच्छे कोइन में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, पार्ट वाइज कर सकते हो, और ये दो तीन साल का आपके पास टाइम है। पैसा यहाँ पर Crypto मार्केट के अंदर अच्छा खासा बन सकता है और इस बार तगड़े वाला Bull Market हो सकता है। बिटकॉइन का प्राइस जैसे कि रॉबर्ट कियोसाकी ने कहा था पाँच लाख डॉलर जा सकता है 2025 तक। 2025 का उसने कह दिया, तो दो साल में हम पाँच लाख डॉलर देख सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। बट मेरा मानना है कि एक लाख डॉलर को बिटकॉइन इस बार क्रॉस कर सकता है, क्योंकि हर बार हॉल्विंग हुआ है, हर बार हर बार Bull Market आया, बट इतना तगड़ा Bull Market मेरे हिसाब से आगे फिर देखने को ना मिले, क्योंकि नियम वगैरह होंगे तो लोग डरेंगे, मैनिपुलेशन ये बड़े लोग नहीं करेंगे, उतना पैसा उसमें डालेंगे नहीं, क्योंकि उसको टैक्स भी पे करना पड़ सकता है। साथ यहाँ पर अगर रूल्स और रेगुलेशन होंगे तो उसके ऊपर उसको नज़र डालना पड़ सकता है, यहाँ पर मैनिपुलेशन करना तो नामुमकिन नहीं है। तो आपको क्या लगता है, मेरी बात में कितनी आपको सच्चाई लगती है, कमेंट सेक्शन के अंदर बताएं। और इस बार खास फोकस करना, अगर आपको कुछ आता ही नहीं है ना तो बिटकॉइन लेके छोड़ सकते हो, तो भी आपको पाँच सौ परसेंट इतना प्रॉफिटेबल ए Bull Market रह सकता है। अगर उससे भी कुछ नहीं आता है तो बिटकॉइन और इथेरियम लेकर छोड़ देना, जो बड़े Crypto करेंसी बड़े प्लेयर है, क्योंकि इसमें अच्छा खासा मोमेंट आता है। आपको लगेगा अट्ठाईस हज़ार महंगा है तो ये अभी भी महंगा नहीं है। आप देखना थोड़ा डीप लगेगा तो यहाँ पर आप बाइंग कर लेना। उम्मीद करता हूँ ये पसंद आया होगा, लाइक ठोक देना, शेयर कर देना। ये वीडियो इसलिए लाया गया है क्योंकि आप लोग थोड़ा होल्डिंग में पावर रख पाओ, होल्डिंग टाइट कर पाओ और एक अच्छे प्रॉफिट के साथ एग्जिट कर पाओ। टेन एक्स जो भी टेन एक्स हुआ दिमाग में घुसा लो, वहाँ से आपको निकलना है। टेन एक्स बहुत ज़्यादा कह रहा हूँ, एक हज़ार परसेंट स्टॉक मार्केट में दस दस साल वेट करते तो भी नहीं होता है। तब तक तो कंपनी जो आपने लिया है वो डूब भी सकती है, कुछ भी हो सकता है। और Crypto मार्केट कोई कंपनी वगैरह नहीं है, ये बिटकॉइन में हाथ है पूरे पूरे वर्ल्ड का। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।